इतनी चप्पल मारूँगी ना मुँह पे, बीच में से फाड़ दूँगी। मैं क्यों जवाब दूँ आपको इस चीज़ का? चुड़ैल जैसी लगती है, बंदर जैसी लगती है। क्या बिगाड़ा है बच्चों ने आप? बात मेरे ऊपर, अरमान जी के ऊपर और गोलू के ऊपर थी। मैंने उस बार में कोई बात नहीं करी, लेकिन।
बातें कही जाती हैं तो वो सब कुछ बर्दाश्त कर लेती है। उसने अपने हस्बैंड के लिए, फैमिली के लिए सब कुछ सुना जो भी लोगों ने उनसे कहा, लेकिन आज जब उनके बच्चों पर उंगलियाँ उठने लगी हैं, उन्होंने अभी अभी ट्विंस बच्चों को जन्म दिया है, लेकिन बहुत सारे लोग इंटरनेट पर उनकी आलोचना कर रहे हैं और ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं, ऐसे कमेंट्स कर रहे हैं। इवन मैंने देखा है कुछ क्लियर कर दिया।
हैं कमेंट
बच्चों की बात करते करते वो इस वीडियो में अपनी फैमिली के मैटर्स तक भी गई है कि उसने किस तरह से अपनी दोनों नंदों को काम करना सिखाया। कुलदीप भाई, सरोज भाभी और भी उनकी फैमिली के जो भी सब लोग हैं, सपना मलिक, सुनीता मलिक, ये जो भी सब लोग हैं, इनको यूट्यूब पर लेकर आए तो पायल मलिक, अरमान मलिक और कृतिका मलिक, इन सबको काम करना सिखाया तो इन लोगों ने ही इनको काम करना सिखाया। और कहीं ना कहीं पायल ने ये बात बिल्कुल सच कही है कि आज के टाइम पर ऐसा कौन सा यूट्यूबर है जो अपना काम किसी और को सिखाता है, अपनी क्रिएटिविटी, अपनी क्रिएटिविटी किसी और को सिखाता है। ऐसा कौन सा यूट्यूबर है जो अपने रिलेटिव के चैनल का प्रमोशन करता है, बार बार उनके वीडियोस में आकर?
आकर भी उनके चैनल।
बार बार कृतिका और पायल सपना मलिक के वीडियो में क्यों आते थे? सिर्फ इसलिए आते थे ताकि उनके व्लॉग्स भी चल पड़े। अरमान मलिक ने अपने भाई का इतना टेक केयर किया, उसकी फैमिली को देख रहा है, अपने भाई को उसने अपने भाई के चैनल को चलवाया, उनके घर की मेंटेनेंस करवाई, जाकर सब कुछ करवाया। और अगर आज उनके भाई थोड़े नशों में इन्वॉल्व हो गए हैं तो वो चाहते हैं कि वो ठीक ठाक रहे, इसलिए बार बार वो उनको नशा मुक्ति केंद्र में छोड़कर आते हैं ताकि वो वहां पर रहकर अपना ट्रीटमेंट ले सकें। उनके परिवार के लिए सब कुछ कर रहे हैं वो। सरोज भाभी हैं जो इनकी, और उन्होंने भी अपने व्लॉग में ये सब बातें क्लियर की हैं कि अरमान मलिक बहुत कुछ कर रहे हैं। और मुझे ये बात नहीं समझ आती, आप लोग एक entertainment के लिए उनके व्लॉग्स देख रहे हो, आपको उनके व्लॉग्स देखना अच्छा लगता है, ऐसी बुरी बुरी बातें क्यों बोल रहे हो? कभी उनकी फैमिली के बारे में, कभी उनके बच्चों के बारे में, ये सब बोलने से क्या होगा? क्या आप लोगों को उससे कुछ happiness मिलने वाली है?